सो हाय एवरीवन, कैसे हो सभी के सभी। क्लास टेंथ की हमारी इतनी शानदार जर्नी रही थी और आज मैं आप सभी का स्वागत करता हूं हमारे class 11th के चैनल के ऊपर। तो सबसे पहले तो कॉन्ग्रेचुलेशंस आप सभी के क्लास टेंथ के जो एग्जाम्स हैं वो बहुत प्यारे गए, वो मैराथन्स की वजह से और जो आपने मेहनत करी है उसकी वजह से रिजल्ट भी बहुत अच्छा आएगा। अब बारी है आपकी सबसे टफेस्ट क्लास की। अब जहां पर मैं बोल रहा हूं ना कि class 11th टफ होगी, इसका मतलब है यस class 11th बहुत ज्यादा टफ होने वाली है। देखो पहले ही अपने दिमाग को थोड़ा मेंटली प्रिपेयर कर लो, क्योंकि ये क्लास वो नॉर्मल क्लास की तरह नहीं है जो कि तुम थोड़ा बहुत पढ़ पढ़ के निकाल देते थे। इस क्लास में मेहनत करनी पड़ेगी और प्रशांत भैया टेंथ के साथ भी और टेंथ के बाद भी, और उसी वजह से आपके लिए दो सरप्राइजेस, दो बहुत अच्छे और बहुत प्यारे सरप्राइजेस आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं। तो देखो पहली चीज class 11th, एक चीज याद रखना, मेहनत लगानी पड़ेगी दोस्त। इस क्लास के अंदर आपने अभी तक जितनी भी मेहनत लगाई है क्लास नाइन टेंथ फर्क नहीं पड़ता, इस क्लास के अंदर आपको डबल मेहनत लगानी पड़ेगी। ये क्लास थोड़ी बहुत टफ रहेगी, ठीक है। अब भैया आप क्या हमारे लिए लेकर आए हो, क्या आप हमारे लिए कोई बैच लेकर आने वाले हो, जो कि सबका सवाल चल रहा है। भैया आप IIT JEE NEET वाले बच्चों को पढ़ाते हो, यार एक बैच हमारे लिए भी ला दो, है ना। भैया मैं जेई की तैयारी करने वाला हूं, NEET की तैयारी करने वाली हूं, भैया मैं कॉमर्स पढ़ने वाला हूं, कुछ बैच ला दो। तो देखो आज आ, सभी को इसका आंसर दे देता हूं। आंसर इसका यह है कि दोस्त मैं आपके लिए कोई भी अभी के समय पर पेड बैच नहीं लाने वाला। उसका रीजन क्या है, देखो मैं बैच आज ही स्टार्ट करवा सकता हूं, हमारे पास टीचर्स वगैरह सब हैं, बट इशू क्या होता है ना कि मैं चाहता हूं अगर मैं एक बैच लेकर आऊं, Next toppers की पूरी टीम एक बैच लेकर आए तो इंडिया का बेस्ट बैच हो, वहां पर इंडिया के बेस्ट टीचर्स हों, और उससे करने में थोड़ा बहुत टाइम लगेगा। तो इस सेशन में तो हम आपके लिए कोई पेड बैच नहीं ला रहे हैं। तो क्या इसका यह मतलब है कि भैया यूट्यूब पे भी हम आपके साथ नहीं होंगे? तो भैया इसका आंसर है नहीं, यूट्यूब पे आपके साथ मैं खड़ा हूं। चाहे बात कर लो आप साइंस स्टूडेंट की, स्पेशली जेई और NEET की जो तैयारी कर रहे हैं उनके लिए प्रशांत भैया खड़े हैं। तुम्हारे जैसे दस हजार से ज्यादा स्टूडेंट्स को IIT JEE के एग्जाम के अंदर हम क्वालिफाई करवा चुके हैं पिछले चार साल के अंदर। अपने सीनियर से पूछना जो कि आज के समय पर आईआईटी के अंदर बैठे हैं। सिमिलरली NEET के अंदर इतने स्टूडेंट्स पढ़ के हमसे एम्स के अंदर जा चुके हैं, और वो सारी स्ट्रैटेजीज, वो सारे नोट्स मैं आपके लिए इस चैनल पर लेकर आने वाला हूं। और सिर्फ यहां पर हम बात जेई और NEET वालों की नहीं कर रहे हैं, हम बात कॉमर्स वालों की भी कर रहे हैं, उनके लिए भी नोट्स आएंगे। भैया कब से आएंगे? तो देखो ये हम स्टार्ट कर रहे हैं अप्रैल से। अभी थोड़ा बहुत टाइम है अप्रैल में, तो थोड़े बहुत मजे करो, है ना। अभी से पढ़ना स्टार्ट नहीं करना, क्योंकि देखो दसवीं जो थी बहुत ज्यादा हमारे लिए प्रेशर हमारे ऊपर था। थोड़ा बहुत एंजॉय करो, मजे करो, और उसके बाद आ जाना अप्रैल में। प्रशांत भैया खड़े रहेंगे, हर एक चीज के लिए गाइड करूंगा कि भाई सुन, अगर तू IIT JEE की तैयारी करना चाहता है तो ऐसे पढ़ना, अगर तू NEET की तैयारी करना चाहता है ऐसे करना, भाई तू कॉमर्स के लिए करना चाहता है, कॉमर्स विद मैथ लेना चाहता है तो ऐसे करना।
ये सारी चीजें मैं आपको बता दूंगा, है ना, और टाइम मिलेगा तो पढ़ा भी दूंगा, टेंशन मत लो, ठीक है। तो ये था हमारा सरप्राइज नंबर वन। और सरप्राइज नंबर टू, इतने टाइम की मेहनत के बाद, जैसा कि आपको शायद पता होगा, नहीं पता है तो बता देता हूं, इंडिया का one of the biggest meetup हम कर रहे हैं Next topper की पूरी टीम, जिसमें मैं, दिगराज सर, शोभित भैया, तीनों एक साथ आ रहे हैं आपसे मिलने के लिए। यस, एक मीटअप प्लान कर लिया है और अभी आप थोड़े बहुत फ्री भी हो तो मीटअप में आपको जरूर आना है। अब आप पूछोगे भैया कौन कौन सी सिटीज के अंदर आ रहे हैं, तो तीन सिटीज के अंदर आ रहे हैं, मैं आपको बता देता हूं। पहली जो हमारी सिटी है वो है Delhi. Delhi को हम आ रहे हैं कौन सी तारीख को, ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ मार्च। भैया टाइम बहुत कम बचा है, सुन लो मेरी बात, ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ मार्च, जबकि Good Friday है और Good Friday की सबकी छुट्टी होती है ना, आपके पेरेंट्स वगैरह के भी सबकी छुट्टी होगी, तो आप आराम से आ सकते हो। Talkatora Stadium जो है उसके अंदर हम ये मीटअप कर रहे हैं और टाइमिंग है दो बजे। अभी मैं बताऊंगा कि जो सीट्स हैं वो आपको कैसे मिलेगी, पासेस कैसे मिलेंगे, अभी सुनते जाओ। ये हमारा Delhi. अगला हम मिल रहे हैं Patna. अरे Patna के स्टूडेंट्स कैसे हो? Patna से पता नहीं हमें इतना ज्यादा प्यार आता है, बच्चे बोलते रहते हैं कि भैया यार Patna आओ, आपसे मिलना है। तो हमने कहा इस बार Patna जाएंगे और Patna के स्टूडेंट से मिलके आएंगे। फ़र्स्ट ऑफ अप्रैल, टाइमिंग जो है वो दो बजे ही रहने वाली है, दो से पांच हमारे सेमिनार मीटअप की जो है हमारी टाइमिंग रहेगी। फिर से बता रहा हूं, ये कोई छोटा मोटा मीटअप नहीं है, ये इंडिया का बिगेस्ट मीटअप है। यस, ये हम कर रहे हैं बड़े बड़े स्टेडियम के अंदर, तो टेंशन की बात नहीं है। अगला है Kota, जो कि हम फोर्थ ऑफ अप्रैल में मिल रहे हैं Kota के स्टूडेंट्स। अगर तुम जेई NEET की तैयारी करने जा रहे हो Kota, तो भैया प्रशांत भैया तो खड़े हैं ना साथ में, Next topper की पूरी टीम है ना, मिलने आ रहे हैं चार अप्रैल को दो बजे, याद रखना। अब कैसे भैया हमें इसके पासेस मिलेंगे, क्या पूरा हमें समझा दो, तो देखो मैं आपको बता देता हूं, एक लिंक होगी डिस्क्रिप्शन के अंदर बुक माई शो नाम की वेबसाइट की, वहां से आप पासेस ले सकते हो। लॉन्च करे हुए हमें एक दिन ही हुआ है जब हमने लॉन्च पासेस लॉन्च करें और फिफ्टी या सिक्सटी परसेंट से भी ज्यादा पासेस हमारे सेल हो चुके हैं। अब मैं आपको बता देता हूं ये पासेस फ्री हैं या इनकी कॉस्ट है। तो देखो एक रूल होता है, एक नियम होता है, वो हमारा नियम नहीं है, गवर्नमेंट का नियम है। नियम क्या है कि जब भी आपको कोई मीटअप ऑर्गेनाइज करना होता है बड़े लेवल पे, तो आप ऐसे नहीं कर सकते कि किसी को भी बुला लो, आपको एक टिकट रखनी पड़ती है। बिना टिकट के ना मीटअप करना अलाउड नहीं है, ठीक है। अगर हम उसको कर देंगे तो फिर हमें पुलिस उठा के ले जा सकती है, तो ऐसे अलाउड नहीं है। तो इस वजह से हमने एक जो सीट बुकिंग है, जो एक प्राइस है, वो हमने रखा है फोर्टी नाइन रुपीज, बस फोर्टी नाइन रुपीज। वो क्यों रखा है? क्योंकि वो हमें करना पड़ा, क्योंकि वो एक रूल है कि बिना सीट बुकिंग के आप नहीं कर सकते। तो उस प्राइस पे आप सीट बुक कर सकते हो। अब देखो बहुत सारे स्टूडेंट्स अपने पेरेंट्स के साथ आएंगे, तो भैया टेंशन की बात नहीं है, आप एक पास बुक कराओ, उसके अंदर ही आप अपने पेरेंट्स को लेकर आ सकते हो, कोई मना नहीं करेगा, एंट्री में कोई रोक टोक नहीं होगी। हम आपके पेरेंट्स को भी उसी पास के अंदर सिटिंग में बैठा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, है ना, क्योंकि हम ये पैसे कमाने के लिए नहीं कर रहे, हम तो आपसे मिलना चाहते हैं, बट एक गवर्नमेंट की पॉलिसी है जो कि हमें फुलफिल करनी पड़ रही है, जो कि इतनी कॉस्ट है। तो तीन शहर हमारे फाइनल हो गए हैं, मिलने आ रहे हैं, और जो लोकेशन है वो लोकेशन भी सारी आपको बुक माई शो पे मिल जाएगी, लिंक है डिस्क्रिप्शन के अंदर। फिर से बोल रहा हूँ, लिमिटेड सीट्स हैं, 50-60% सीट्स जा चुकी हैं। अब अगर आप बाद में सोचोगे कि यार भैया बाद में बुक करते हैं, तो अगर सीट्स नहीं मिल पाई तो शायद थोड़ी बहुत प्रॉब्लम हो जाए, इसलिए मैं कह रहा हूं जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी सीट बुक कर लेना। और एक चीज और मैं बता देता हूं कि जो स्टूडेंट, जो हमारा मीटअप का जो स्टेडियम है उसमें जो स्टूडेंट जल्दी आएंगे उनको ऑब्वियसली बात है आगे बैठने को मिलेगा। तो ऐसा मत करना कि दो बजे का टाइम है आप तीन तीन चार चार बजे आ रहे हो, अगर लेट आओगे तो भैया शायद आखिरी की सीट मिल जाए और उसमें आपको मजा नहीं आ पाएगा। तो थोड़ा जल्दी आने की कोशिश करना जिससे कि आप आगे बैठ पाओ और हमसे बहुत अच्छी तरीके से मिल पाओ। ऑन this note याद रखेंगे प्रशांत भैया टेंथ के साथ भी और टेंथ के बाद भी ग्यारहवीं को बेहतरीन बनाएंगे और अप्रैल से सारी स्ट्रैटेजी सब कुछ आपको मिलेगा इसी चैनल के ऊपर। ऑन this note शुक्रिया एवरीवन, मीटअप में मिलते हैं, लिंक सारी डिस्क्रिप्शन में। Take care.